नमस्कार दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं कि रात के खाने में हमें क्या-क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए? तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे यही बातें शेयर करूँगी कि हम रात्रि के भोजन में क्या-क्या चीज़ें खाएँ और किन-किन चीज़ों को अवॉइड करें। लेकिन उससे पहले मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि आयुर्वेद के हिसाब से सूर्यास्त से पहले खाना खा लेना चाहिए, पर आज के लाइफस्टाइल के हिसाब से ऐसा हो पाना इम्पॉसिबल है। लेकिन इसके लिए आज मैं आपको एक नया तरीका बताऊँगी कि अगर आप रात का खाना अगर आप रात का खाना रात से सोने से पहले अगर तीन घंटे पहले अगर आप रात का खाना खा लेंगे तो आपके लिए बेहद ही अच्छा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊँगी कि आपने रात को किन किन चीज़ों को अवॉइड करना है या नहीं खाना है। जैसे उड़द उड़द की दाल, राजमा, आलू, लाल मांस, तला भुना हुआ खाना, ज़्यादा ऑयली खाना, जो ज़्यादा हैवी हो पचाने में, ऐसे खाने से आप परहेज़ करें। और इसी के साथ रात को जैसे ठंडी चीज़ें, कोल्ड ड्रिंक्स, स्मूदीज़, शेक्स, इन सभी चीज़ों को अवॉइड करें। हैवी खाना इसीलिए नहीं खाना चाहिए क्योंकि जो रात का जो वक्त होता है, जो हम दिन भर में जो काम करते हैं, हमारे शरीर के जो सेल्स होते हैं वो दिन भर डैमेज होते हैं और रात को जब हम सोते हैं तब उन्हीं सेल्स को रिपेयर करते हैं, तो उन्हीं सेल्स की रिपेयरमेंट चल रही होती है। अगर ऐसे में हम हैवी खाना खाएँगे या कोई भारी भोजन करेंगे तो वो जो सेल्स की रिपेयरमेंट चल रही होती है उनकी सारी एनर्जी वो इस तरफ आ जाती है जिस तरफ जो हैवी खाना हम खाते हैं उनको पचाने में वो एनर्जी वेस्ट हो जाती है। तो इसीलिए हमें रात को हल्का भोजन करना चाहिए ताकि जो हमारे जो डैमेज हुए सेल जो रिपेयरमेंट पे होते हैं उनकी रिपेयरमेंट अच्छी से हो जाए और जो एनर्जी है वो अपना टाइम इधर खाने पचाने की वजह से अपना टाइम ना वेस्ट करे, वो आपके सेल्स को रिपेयर करने में अपना टाइम दे। तो ये तो थी बात कि रात को हमें खाने में क्या क्या चीज़ें नहीं खानी चाहिए। और इसी के साथ एक सवाल और उठता है कि हमें रात्रि के भोजन में हम कौन-कौन से खाना खाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। रात को आप हल्का खाना खा सकते हैं, जैसे वेजिटेबल दलिया, सूप, हरी सब्जियां या फिर हरी सब्जी जैसे लौकी की सब्जी या टिंडे की सब्जी के साथ एक रोटी ले सकते हैं। इसके अलावा आप हल्का सा सैलड खा सकते हैं। तो ये रही चीज़ें ऐसी कि जो कि आप रात को अगर खाकर सोएंगे तो आपके शरीर के लिए भी अच्छा है और आपकी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा है। तो इसीलिए जब भी आप रात को खाना खाएं, आप सोने से सोने के तीन घंटे पहले अपना रात का भोजन ज़रूर कर लें ताकि आपके शरीर को अच्छे से सेल्स रिपेयरमेंट मिल सके और आपकी तंदुरुस्ती शरीर की बनी रहे। तो इसी के साथ ये वीडियो हमारा यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई और भी जानकारी चाहिए, कोई सवाल पूछना हो तो आप ज़रूर पूछिए। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। और मेरे आगे के नोटिफिकेशन, आगे की वीडियो के लिए नोटिफिकेशन पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।